सात्यों स्वतमत्रता के बात के दशकों में देश ने बहुत कुछ सह लिया अब ये नया भारत अपने सामर्थ अपने साधन अपने संसाधनों पर बरोसा करते हुए आगे बढ़ रहा है अपनी बुनियादी कमजोरियों को दूर करने का, अपनी चुनोतियों को कम करने का प्रयास कर रहा है लेकिन साथियों, बढ़ते हुए इस भारत के सामने एक चुनोति और खड़ी हुई है ये चुनोति है, अपने ही देश का विरोथ और अपने ही देश की मजा गुड़ा कर आत्मसंतुष्ठी की प्रवृति का मुझे अस्यर्य होता है, कि आज जब पुरा देश हमारी सेना के साथ कंदे से कंदा मिला कर खड़ा है तो कुछ लोग सेना पर ही संदेश कर रहे हैं एक तरब आज पुरा विश्व आतं के खिलाब लड़ाई में भारत का साथ दे रहा है तो दूसरी तरब कुछ पार्टियां आतं के खिलाब हमारी लड़ाई पर संदेश कर रहे हैं ये बही लोग हैं जिनके बयानों को जिनके आर्टिकल्स को पाकिस्तानी साउंसर, वहां का रेडियो, वहां का टेलिविजन चैनल आपर भारत के खिलाब एक सबूत के रुप में इस्तिमाल किया जा रहा है ये लोग मोदी विरोध करते करते देश विरोध पर उतर आये हैं देश कोई ही नुक्सान पहुचा रहे हैं मैं आज इस मंच से ऐसे सभी लोगों से पूछना चाहता हूँ कि आपको हमारी सेना के सामर्थ पर विश्वाथ है या फिर संदे है मैं उनसे जानना चाहता हूँ कि आपको हमारी सेना की कही बातों पर भरोसा है या फिर आप उन लोगों पर भरोसा करते हैं जो हमारी धर्ती पर आतंग बात को बढ़ावा दे रहे हैं भावियों और बहनों मैं ऐसे सभी लोगों और पार्टियों से कहना चाहता हूं कि मोधी कई मोधी आएंगे कई मोधी जाएंगे लेकिन देश अजरा अमर रहेगा भारत रहने वागा और इसलिए मेरा अग्रह है उनसे कुर्पया अपने राजनेतिक फाइदे के लिए अपने बाउदिक अहंकार की पुष्टी के लिए देश की सुरक्षा से खिलवार करना छोड़ दीजिए भारत को कमजोर करना बंद कर दीजिए